नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Y2MATHCLASSES में। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से सीखने जा रहे हैं hcf, यानी कि दोस्तों hcf निकालना इस वीडियो के माध्यम से हम आसानी से सीखेंगे। अगर आपको hcf निकालना नहीं आता तो आप लोग वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहना, क्योंकि आपको इस वीडियो के देखने के बाद आपको hcf निकालना आसानी से आने लगेगा। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम hcf का फुल फॉर्म देखेंगे और hcf क्या होता है इसे जानेंगे और hcf के कुछ उदाहरण देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे कि hcf का फुल फॉर्म क्या होता है, यानी कि दोस्तों hcf को कहते हैं महत्तम समापवर्तक, यानी कि दोस्तों इसका फुल फॉर्म हो जाएगा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, या फिर उसी को हम लोग कहते हैं मासा। तो देखिए दोस्तों, हाईएस्ट माने होता है अधिक, यानी कि हाईएस्ट माने ज़्यादा, कॉमन माने उभयनिष्ठ और फैक्टर माने उसके गुणज। तो देखिए दोस्तों, इसके बाद हमने आपके पास दो उदाहरण लिए हैं, जैसे कि हमने 6 और 24 का hcf यानी कि मासा निकालना सीखेंगे, और दोस्तों 12, 20 और 48 का hcf यानी कि मासा निकालना सीखेंगे। तो देखिए दोस्तों, बारी बारी से हम दोनों उदाहरण को आसानी से हल करना सीखेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम हल करेंगे 6 और 24 का hcf ज्ञात करना। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, उसकी यानी कि 6 और 24 लिखने के बाद एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसको हम उस संख्याओं से काटेंगे, यानी कि दोस्तों जो हमारे पास दोनों संख्याएं दी हुई हैं इसे हम उस छोटी छोटी संख्या से काटेंगे जो इन दोनों संख्याओं को विभाजित कर दे। यानी कि दोस्तों लासा में, यानी कि lcm में हम क्या करते थे, इसमें से कोई भी एक संख्या उस छोटी संख्या से विभाजित हो जाए तो उससे हम करते थे, लेकिन मासा यानी कि hcf निकालने के लिए दोस्तों इन दोनों संख्याओं को उस संख्या से विभाजित करेंगे जो इन दोनों संख्याओं को विभाजित कर दे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम सबसे छोटी संख्या क्या होगी, 2 होगा। 2 6 को भी विभाजित कर देगा और 24 को, तो यहाँ हो जाएगा दोस्तों दो तिहाई छः, यानी कि 2 से हम 6 में भाग देंगे 3 बार जाएगा। उसके बाद दोस्तों 2 से 24 में भाग देंगे तो 12 बार गया। उसके बाद दोस्तों देखिए, अब यह 2 से दोनों नहीं विभाजित होगा क्योंकि 2 से 12 विभाजित हो जाएगा लेकिन 3 नहीं होगा। अब इसे हम 3 से भाग देंगे, तीन एक के तीन, तीन चौक बारह। अब देखिए दोस्तों, यह हमारा 1 से विभाजित होगा, लेकिन 1 से विभाजित करने का कोई मतलब नहीं होता। तो इसका hcf क्या होगा दोस्तों, इसका hcf हो जाएगा दो गुणे तीन, यानी कि दो गुणे तीन बराबर हो गया हमारे पास दो तिहाई छः, यानी कि छः और चौबीस का hcf होगा दोस्तों छः हमारा इस प्रश्न का राइट उत्तर होगा। तो फिर चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं अगले प्रश्न को, यानी कि बारह, बीस और अड़तालीस का hcf निकालना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बारह, बीस और अड़तालीस लिखेंगे, उसके बाद दोस्तों हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखिए अब फिर इसे हम दो से भाग लगाएंगे और दो से बारह में भाग देंगे तो छः बार जाएगा, बीस में देंगे दोस्तों दस बार जाएगा और अड़तालीस में देंगे तो यह जाएगा हमारे पास चौबीस बार। तो देखिए दोस्तों अब इसे हम फिर दो से भाग दे सकते हैं क्योंकि दो से हमारा तीनों विभाजित हो जाएगा। तो यह दो से छः में देंगे तीन बार गया, दस में देंगे दोस्तों तो पाँच बार जाएगा और चौबीस में देंगे तो बारह बार। अब देखिए दोस्तों इसके बाद हमारा तीन, पाँच और बारह तीनों संख्याएं किसी भी संख्या से विभाजित नहीं होगी, तो यही यानी कि दो गुणे दो कर देंगे, hcf हो जाएगा हमारा दोस्तों दो गुणे दो, क्योंकि देखिए इसे अब एक से भाग देंगे तो एक का गुणा करने का कोई मतलब नहीं होता। तो यह हो गया दोस्तों दो गुणे दो बराबर चार, यानी कि यहाँ से hcf हमें प्राप्त हो गया बारह, बीस और अड़तालीस का hcf दोस्तों चार प्राप्त हो गया। यही होगा हमारा hcf। तो फिर चलिए दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको hcf निकालना आसानी से आ गया होगा और हमने lcm निकालना इसके पिछले वीडियो में आपको सिखा दिया था। अगर आपको lcm निकालना नहीं आता तो आप हमारे प्ले लिस्ट पर या फिर डिस्क्रिप्शन में हमने उसका लिंक डाल दिया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं, यानी कि उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो फिर चलिए दोस्तों अब मिलते हैं अगले क्लास में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ।